हेलो दोस्तों, मैं हूं Rajat, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों, सीरियल ghumhaikisikeypyarmain फिलहाल काफी ज्यादा शानदार चल रहा है। आज के एपिसोड को देखने के बाद तो मैं यही बोलूंगा, क्योंकि यहां पर मतलब आज का वीडियो तो अभी अपलोड हुआ है, आप लोगों ने देखा होगा, लेकिन पिछले वीडियो में कमेंट सेक्शन भर गया आज मॉर्निंग में कि गढ़चिरौली की शेरनी जो है वो फिर से कमबैक कर चुकी है। एंड लोगों की खुशी का ठिकाना कुछ इस तरीके से मुझे देखने को मिला कि कमेंट सेक्शन से लेकर instagram पर भी बहुत सारे लोग बहुत खुश हो रहे थे, मैसेज लगातार कर रहे हैं कि गढ़चिरौली की शेरनी जो है वो वापस से लौट कर आ गई है एंड अब सीरियल के अंदर धमाका होकर ही रहेगा। और आने वाले एपिसोड का प्रीकैप भी जो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग हमें नजर आया, क्योंकि यहां पर इतिहास गवाह है सीरियल ghumhaikisikeypyarmain का कि कुछ भी गड़बड़ हो, कहानी बोरिंग चल रही हो, घर के ड्रामे से सब लोग परेशान हो जाए, तो यहां पर मिशन जो है वो हमेशा ही तैयार रहता है हमारे विराट भाई साहब का। एंड विराट भाई साहब जब मिशन पे जाते हैं तो या तो किसी और को पकड़ के ले आते हैं, शादी वादी कर लेते हैं, या फिर किसी और को वादा करके आ जाते हैं, उस वादे के चक्कर में जो है सबकी बैंड बज जाती है, या फिर उसके घर वालों पर कोई खतरा आ जाता है। लेकिन इस बार का मिशन बड़ा यूनिक है, लेकिन घर वाले तो इन्वॉल्व हो ही गए, क्योंकि यहां पर सईं भी ऐसे डॉक्टर जो है यहां पर इस मिशन में अपनी भागीदारी निभाने वाली है। वेल, ये बहुत किसी मिशन नहीं है, ये बहुत छोटा सा रेस्क्यू ऑपरेशन आपको देखने को मिलने वाला है यहाँ पर, जिसमें ज्यादा कुछ आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन बस ये सईं और विराट को एक राह पर ले जाने के लिए सीरियल के मेकर्स ने एक रास्ता तैयार किया है जो कि बड़ी आसानी से आगे बढ़ने वाला है। अब दोस्तों यहां पर हमने हमेशा ही देखा है कि जब पूरे विश्व भर के डॉक्टर कुछ नहीं कर पाते तो सईं इलाज कर देती है किसी भी जख्म का, किसी भी रोग का। और जब सारे पुलिस वाले फेल हो जाते हैं, बड़े से बड़े टेररिस्ट वगैरह कोई पकड़ में नहीं आते हैं, तो हमारे विराट भाई साहब भी बचते हैं जो ये कर पाते हैं। और इस बार भी ऐसा ही होगा, हमारे सईं और हमारे विराट दोनों ही मिलकर मौका वारदात पर होने वाले हैं और यहाँ पर वो रेस्क्यू करने वाले हैं कुछ पुलिस ऑफिसर्स का, उनकी जान बचाने वाले हैं। यानी कि ये कहें कि सईं तो इलाज करके उनकी मदद करने वाली है, लेकिन विराट भी कुछ इधर उधर ले जाने के काम करने वाला है, सभी को हॉस्पिटल वगैरह पहुंचाने वाला है। एंड फाइनली यहाँ पर दोनों की जो है कवरेज तो ऐसे होती रहती है कि नागपुर के सेलिब्रिटी वो लोग बन गए होंगे अब तक, क्योंकि बहुत बार विराट के कारनामे और सईं के कारनामे छप चुके हैं। एंड इसके बावजूद भी यहाँ पर उनको नागपुर में कोई नहीं जानता, कई बार तो नॉर्मल लोग भी उनको धमकाते हुए नजर आ जाते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर जब डीआईजी सर ऑफर लेकर आने वाले हैं कि भाई तुम दोनों जो है हमारे ज्वाइन कर लो यहाँ पर, और वो विराट से परमिशन लेने वाले हैं कि डिप्यूटी कमिश्नर आप बन चुके हो, मैं कमिश्नर हूँ, फिर भी आपसे परमिशन ले रहा हूँ मैं, तो सर आप बता दीजिए मुझे डिप्यूटी कमिश्नर सर कि क्या मैं सईं को रख सकता हूँ। एंड यहाँ पर मीटिंग के लिए दोनों को बुलाने वाले हैं एंड दोनों ही यहाँ पर सईं भी नखरे करने वाली है थोड़े बहुत, और विराट भाई साहब का तो ईगो सबसे ऊपर है। एंड फाइनली यहाँ पर दोनों लोग ऐसे बहाने बना रहे होंगे कुछ ना कुछ कि इनके साथ काम करना किसी और को रख सकते हैं या फिर हम कुछ और ट्राई कर सकते हैं। लेकिन फाइनली डीआईजी सर कहने वाले हैं कि भाई डिप्यूटी कमिश्नर तुम भले ही क्यों ना हो, तुम अपने कॉलेज के गोल्ड मेडलिस्ट बड़ी शानदार डॉक्टर क्यों ना हो, लेकिन चलेगी तो मेरी है, तुम दोनों को करना पड़ेगा साथ में काम, क्योंकि अक्सर तुम लोगों ने साथ में काम कर कर सही डिसीजन लिए हैं, और इन सही डिसीजन के साथ ही तुम बहुत ही बेहतरीन तरीके से काम कर पाओगे। एंड फाइनली दोस्तों यहाँ पर सई और विराट के नैया पार लगाते हुए हमें डीआईजी सर, माफी चाहूंगा, कमिश्नर सर नजर आने वाले हैं, जो कि दोनों को एक जॉब में बांध देने वाले हैं। यानी कि पर्सनल लाइफ इश्यूज के साथ तो उनका रिश्ता टूट चुका था, तो यहाँ पर सीरियल के मेकर्स ने प्रोफेशनल लाइफ में उनका रिश्ता जो है वो बांध दिया है और सई और विराट आपको साथ में देखने को मिलेंगे। एंड यही साथ और यही काम की लगन जो है इतनी ज्यादा होने वाली है कि सई और विराट जो है एक दूसरे के साथ काफी लंबे तरीके से टाइम स्पेंड करने वाले हैं। एंड दोनों को जो है यहां पर एक अलग एहसास होने वाला है, एक अलग फील होने वाला है, क्योंकि इतने दिन तक उनके दिमाग में सिर्फ और सिर्फ एक एंगर भरा हुआ था, दिल में एक एंगर भरा हुआ था कि एक दूसरे को बस सुनाना ही है, कुछ ताने मार देने हैं, बदला लेना है, बच्चे किसके बाद जाएंगे, कस्टडी किसकी होगी, यही सब चीजें चल रही थी। लेकिन अब सई और विराट खुद जब साथ में काम करने वाले हैं तो बच्चों का ऑलरेडी सॉल्यूशन निकल गया, बच्चे तो साथ में रहने ही रहने वाले हैं। एंड इसी के सब के बीच में आपको वो वाला मोमेंट देखने को मिलने वाला है कि जब सई और विराट काम में इतने व्यस्त हो जाएंगे कि एक दूसरे के कंधे पर कंधा रखकर सो जाएंगे, तो यहां पर पूरी तरीके से पत्रलेखा दीदी की चैन की नींद जो है, सालों की नींद जो है वो उड़ जाने वाली है पूरी तरीके से, क्योंकि वो देखने वाली है कि भाई डीआईजी सर ने, कमिश्नर सर ने इनको ऑर्डर तो दे दिया, विराट ने मान भी लिया, सई ने भी मान लिया, पर यहां पर मेरी लाइफ डिस्ट्रॉय हो रही है, क्योंकि यहां पर सई तो जो है पूरी तरीके से विराट के करीब आ रही है। भले ही वो पत्रलेखा की एक गलत फहमी क्यों ना हो उस समय पर, क्योंकि सई और विराट के रिश्ते में कुछ सुधार जरूर आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन यहाँ पर वो किसी भी तरीके से एक दूसरे के करीब नहीं आने वाले हैं या फिर अपने रिश्ते को जो है आगे नहीं बढ़ाने वाले हैं। यानी कि ऐसा नहीं होने वाला कि विराट पत्रलेखा को कह देगा कि मैं तो पुरानी लाइफ में लौट रहा हूं, पत्रलेखा तुम भी अपना घर बार देख लो कुछ चौहान निवास के आसपास। लेकिन ऐसा नहीं होने वाला है दोस्तों, इसमें काफी वक्त लगेगा, क्योंकि यहाँ पर मिसअंडरस्टैंडिंग के नाम पर जो है सीरियल में बड़े बड़े बवाल हमेशा ही होते आए हैं। और यहाँ पर भी जगताप का किरदार दृश्यम टू पूरी करने के बाद जो है ghum hai kisikeypyarmain फिर से लौटते हुए आपको जल्दी नजर आने वाला है। एंड फिलहाल तो सीरियल से कुछ कहानी दूर होने वाली है जगताप के किरदार से, लेकिन जब भी मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट करने की जरूरत सीरियल के मेकर्स को लगेगी कि टीआरपी चाहिए, सई और विराट को इतनी जल्दी एक नहीं कर सकते हैं, तो यहां पर जगताप का किरदार आपको एंटर होते हुए नजर आएगा। एंड उसके बाद तो बड़े बड़े ट्विस्ट आपको देखने को मिलने ही मिलने वाले हैं। ऑल ओवर I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि आने वाली स्टोरी लाइन बहुत ही इंटरेस्टिंग है, सई और विराट के फैंस के लिए बहुत इंटरेस्टिंग है एंड विराट के फैंस के लिए बहुत इंटरेस्टिंग है, क्योंकि विराट का किरदार पिछले कुछ दिनों से जो है बिल्कुल वकील, माफी चाहूंगा, बिल्कुल विलेन की तरह नजर आ रहा है यहाँ पर। और मतलब जिस तरीके से व्यवहार वो पत्रलेखा के साथ करता है, सब लोग कमेंट्स में बोल रहे थे कि पत्रलेखा वो डिजर्व करती है, लेकिन विराट भी सही नहीं कर रहा है, क्योंकि जिस तरीके की हरकतें वो कर रहा है ये भी एक तरीके से कानूनन अपराध है। वो किसी के ऊपर ऐसे जोर आजमाइश या फिर ऐसे मारने वारने की चीजें नहीं कर सकता है। ये भी एक तरफ से मानसिक रूप से प्रताड़ित करना ही होता है, जो कि सीरियल में पत्रलेखा को तो विराट कर ही रहा है, सई को तो कर ही रहा है, एंड इसी के साथ ही हम सब व्यूवर्स को भी कर रहा है, क्योंकि हम देख रहे हैं भाई तू लीड हीरो है सीरियल का, कुछ तो दम दिखा और कुछ तो पॉजिटिव कर। और फाइनली यहाँ पर नील भट्ट के साथ जो है सीरियल के मेकर्स आने वाले एपिसोड में जस्टिस करते हुए नजर आने वाले हैं। और यहाँ पर नील भट्ट हमको हमेशा की तरह ही जो है बहुत एंटरटेन करने वाले हैं अपने नेगेटिव किरदार से बाहर निकलकर। वेल होप तो यही करते हैं कि यही हो आने वाले एपिसोड में। ऑल ओवर आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए कितने ज्यादा एक्साइटेड आप आने वाले एपिसोड के लिए। कोई भी सवाल आपका बचा रहा है तो instagram पर शेयर कर दीजिएगा, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि यहां पर आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़ी अपडेट्स मैं आपको लगातार पहुंचाता रहता हूं। मैं मिलूंगा आप सभी लोगों से अगले वीडियो में, जब तक के लिए thank you दोस्तों।